गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज के डेली CRENT AFFAIRS प्रोग्राम में हम आपका स्वागत करते हैं। सबसे पहले आप सबों को CURIOUS HUB की तरफ से हिंदी दिवस की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ। इसके बाद बताना चाहेंगे कि वीडियो के अंत में आपके लिए एक अभ्यास प्रश्न पूछा गया है, इसलिए कृपया आप वीडियो को अंत तक देखें और हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर उस प्रश्न का उत्तर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, आज है 14 सितंबर 2021 और आज के CRENT AFFAIRS से जितने भी बहुविकल्पीय प्रश्न बन सकते हैं उन सभी की हम इस सेशन में चर्चा करेंगे। आइए सबसे पहले देखते हैं पिछले सेशन के अभ्यास प्रश्न को। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया सुप्रीम कोर्ट के जज नियुक्त होने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? हेमंत धनजी, विवेक मूर्ति, सी नेमर पेरिस और डी इनमें से कोई नहीं। तो ऑस्ट्रेलिया सुप्रीम कोर्ट के जज नियुक्त होने वाले पहले भारतीय हेमंत धनजी बने हैं। आइए अब देखते हैं इस सेशन के पहले प्रश्न को। हाल ही में यूएस ओपन 2021 के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? Option A Daniil Medvedev, B Novak जोकोविच, सी लियोनेल मेसी और डी रोनाल्डो। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए डेनियल मेदवेदेव। आइए डिटेल में देखते हैं। डेनियल मेदवेदेव ने यूएस ओपन 2021 के पुरुष एकल का खिताब जीता। इसके साथ ही नोवाक जोकोविच का कैलेंडर ग्रैंड स्लैम बनने का सपना अधूरा रह गया। तो कैलेंडर ग्रैंड स्लैम होता क्या है? यदि कोई खिलाड़ी एक साल में चारों प्रमुख ग्रैंड स्लैम जीत ले तो उसे कैलेंडर ग्रैंड स्लैम कहते हैं। तो यूएस ओपन को छोड़कर जितने भी तीन ओपन थे उन तीनों को नोवाक जोकोविच ने ही 2021 में जीता था, लेकिन ये जो चौथा था जिसको जीतकर वे कैलेंडर ग्रैंड स्लैम कहलाते, ऐसा सपना उनका पूरा नहीं हो सका। और इस यूएस ओपन को किन्होंने जीता? डेनियल मेदवेदेव ने। यहाँ आप इमेज में देख पा रहे हैं डेनियल मेदवेदेव जी को। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में यूएस ओपन 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? अब आते हैं लोकेशन पर। A New York, B Australia, C England, D Siberia. तो यूएस ओपन 2021 का आयोजन ऑप्शन नंबर ए न्यूयॉर्क में हाल ही में किया गया। आइए डिटेल में देखते हैं कि इस प्रतिस्पर्धा का आयोजन न्यूयॉर्क के आर्थर एस स्टेडियम में किया गया था। इस स्टेडियम का नाम आर्थर एस एक टेनिस प्लेयर के नाम पर रखा गया है। तो ये जो आर्थर एस बार-बार आप नाम सुन रहे हैं, जिस, जिनके नाम पर स्टेडियम है न्यूयॉर्क में और उसी में यूएस ओपन 2021 का आयोजन किया है, इन्हीं की इमेज नीचे लगी हुई है, यही है आर्थर एस।
चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? Option A Bhupendra Patel, B Anandiben Patel, C Vijay Rupani और डी नवीन पटनायक। तो ये तो काफी आसान सवाल है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो तीन लोग को आप जान रहे हैं, ये जो चौथे हमारे ए भूपेंद्र पटेल, ये ही गुजरात के नए मुख्यमंत्री बने हैं। आइए डिटेल में जानते हैं इनके बारे में। तेरह सितंबर को इन्होंने गुजरात के सत्रहवें मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। श्री पटेल 2017 में अहमदाबाद शहर के घाट लोदिया निर्वाचन क्षेत्र से पहली बार विधायक बने थे। उन्हें गुजरात के राज्यपाल आचार्य देवव्रत द्वारा नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई। आइए अब भूपेंद्र पटेल जी को इमेज में यहाँ देखते हैं। जहाँ आप देख पा रहे हैं कि ये कितने उम्र के हैं, उनसठ वर्ष के हैं और ये घटलोदिया कॉन्स्टिट्यूएंसी से एमएलए रह चुके हैं। Holds a diploma in civil engineering. चलिए अगला प्रश्न है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार के लिए गुजरात की किस नर्स का चयन किया गया है? A Bhanumati Ghiwal, B Dhriti Banerjee, C Kiran Ghiwal, D Smriti Banerjee. तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार के लिए हाल ही में गुजरात की नर्स भानुमति घीवाल का चयन किया गया है। आइए इनके बारे में डिटेल में जानते हैं। यहाँ आप इमेज में देख पा रहे हैं भानुमति घीवाल जी को। हाँ, फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार के लिए गुजरात की भानुमति घीवाल का चयन किया गया है। वह बड़ोदरा के सर सयाजी राव जनरल अस्पताल में कार्यरत है। बता दें कि कोविड 19 के दौरान उन्होंने कोविड पॉजिटिव महिला गर्भवती महिलाओं की डिलीवरी के साथ साथ नवजात शिशुओं की देखभाल अनवरत रूप से की। इसके अलावा यह पुरस्कार भारतीय नर्सिंग परिषद के द्वारा किया जाता, दिया जाता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में अजीज अखनौच को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? A Morocco, B Brazil, C Australia, D इनमें से कोई नहीं। तो अजीज अखनौच को हाल ही में मोरक्को के प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त किया गया है। आइए डिटेल में देखते हैं। यहाँ आप इमेज में देख पा रहे हैं अजीज अखनौच जी को, यही मोरक्को के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं। इसके अलावा मोरक्को के राजा मोहम्मद सिक्स ने अजीज अखनौच को नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया है। Akhannouch Liberal National Rally of Independence के नेता हैं। इस वर्ष के संसदीय चुनावों में इनकी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी है। अगला प्रश्न है, हाल ही में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 के लिए किसे भारतीय टीम का मेंटर नियुक्त किया गया है? A Sachin Tendulkar, B Mahendra Singh Dhoni, C Rahul Dravid, D इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में महेंद्र सिंह धोनी को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 के लिए भारतीय टीम का मेंटर नियुक्त किया गया है। आइए डिटेल में देखते हैं। यहाँ आप इमेज पे देख पा रहे हैं कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के टीम इंडिया के मेंटर कौन बने हैं? महेंद्र सिंह धोनी जी बने हैं।
देखिए, भारत क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान एम एस धोनी आगामी टी ट्वेंटी विश्व कप के मेंटर बनाए गए हैं। इन्होंने पिछले साल ही इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लिया था। इस टूर्नामेंट का पहला एडिशन धोनी के कप्तानी में ही टीम इंडिया ने अपने नाम किया था। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में राजा महेंद्र प्रताप सिंह विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी जाएगी? Option A Uttar Pradesh, B Gujarat, C Meghalaya, D Madhya Pradesh. तो हाल ही में उत्तर प्रदेश में राजा महेंद्र प्रताप सिंह विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी गई। आइए डिटेल में जानते हैं कि हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा राजा महेंद्र प्रताप सिंह विश्वविद्यालय की आधारशिला यूपी के अलीगढ़ में रखी गई। यह विश्वविद्यालय दो साल में 101 करोड़ की लागत से बनकर तैयार होगा। इससे सीएम योगी जी ने जनता के साथ जो वादे पूरे किए, वादे पूरे करने का एक प्रयास यानी एक कार्य किया। यहाँ आप इमेज में देख पा रहे हैं राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी अलीगढ़ के पूरे डिमॉन्स्ट्रेशन को कि किस तरह का यूनिवर्सिटी बनने जा रहा है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में यूएस ओपन महिला एकल का खिताब किसने जीता है? Option A Richard Hailey, B Leylah Fernandez, C Emma Raducanu, D इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन सी एमा राडुकानु ने हाल ही में यूएस ओपन महिला एकल का खिताब जीता है। आइए डिटेल में इनके बारे में जानते हैं। तो यहाँ आप इमेज में देख पा रहे हैं राडुकानु को। ब्रिटेन की एमा राडुकानु ने कनाडा की लेना फर्नांडिस को हराकर यूएस ओपन 2021 का खिताब जीता। यह 18 साल की उम्र में यह खिताब जीतने वाली सबसे युवा खिलाड़ी हैं। यह इनका पहला ग्रैंड स्लैम का फाइनल मुकाबला था। इससे पहले इन्होंने ग्रैंड स्लैम का फाइनल नहीं खेला था और इस बार उन्होंने पहली बार खेला और इसमें जीता भी। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने अपनी नई पुस्तक बैक टू द रूट्स पुस्तक का विमोचन किया? Option A Ruskin Bond, B Tamannaah Bhatia, C G Rajeswaran, D Amitav Ghosh. तो ऑप्शन बी जो सेलिब्रिटी हैं, स्टार हैं साउथ की, बॉलीवुड की तमन्ना भाटिया, इनकी ही लिखी गई पुस्तक है बैक टू द रूट्स. इन्होंने अपनी पुस्तक का विमोचन किया है हाल ही में। आइए डिटेल में देखते हैं कि तमन्ना भाटिया की यह किताब स्वास्थ्य और वेलनेस के भारत के प्राचीन रहस्यों को उजागर करती है। इस पुस्तक के सभी अध्याय आजमाए हुए रहस्यों से परिपूर्ण हैं जिन्होंने इस देश की पीढ़ियों की सेवा की है। इस पुस्तक के सह लेखक सेलिब्रिटी कोच ल्यूक कंटिन्हो हैं। यहाँ आप इमेज में देख पा रहे हैं तमन्ना भाटिया को, जो कि साउथ की और बॉलीवुड की भी स्टार सेलिब्रिटी हैं।
सेशन का अंतिम प्रश्न है, हाल ही में किसने बीएसएफ के नए डीजी का पदभार संभाला है? Option A S L Tripathi, B Nirlep Singh, C Pankaj Kumar Singh और डी बाबूराम। तो ये जो पंकज कुमार सिंह जी हैं, इन्होंने हाल ही में बीएसएफ के डीजी का पदभार संभाला है। आइए डिटेल में देखते हैं। सबसे पहले आप इमेज में देख पा रहे हैं इनको। आइए डिटेल में जानते हैं कि ये 1988 बैच के राजस्थान कैडर के आईपीएस अधिकारी हैं। 27 साल पहले इनके पिता प्रकाश सिंह जी भी बीएसएफ के डीजी के पद पर देश की सेवा कर चुके हैं। अब हम देखेंगे सेशन के अभ्यास प्रश्न को। आप लोग इस प्रश्न का उत्तर जाकर कमेंट बॉक्स में दीजिए और बताइए कि हमारा सेशन कैसा लगा। यह प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस आईएनएस को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? और यह हमारे हाल ही में एक सेशन में इस प्रश्न की चर्चा डिटेल में की है हमने, इसलिए आशा है कि आप सभी इस प्रश्न का सही जवाब हमारे कमेंट बॉक्स में देंगे। धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगले सेशन में।